पूरी शायंस आधारित बाते हैं। इसमें औक्सेजन नहीं रहेगा तो कीट पतंग नहीं लगेंगे और यह पूरे शाल सुरक्षित रहेगा। हमारे गुजरदी शित्र अनाज को सुरक्षित रखते थे। लेकिन आज के इस रसायनिक यूग में हमारे जो डॉक्टर हैं साइंटिस्ट हैं। वो किसानों को बदा देते हैं कि आप इसमें सलफास की गोलेयां डाल दो, जहर की गोलेयां डाल दो। उनका कुछ दिन परभाव रहता है और वो दूस प्रिणाम बहुत जादा होते हैं। एक मिने बाद धिर्कीट लगने शरू हो जाते हैं। और इस तरह कि जो हमारी प्रमपरागत विदी है, इसमें भले आप 10 साल इस अनाज को रहने जेना यह बिलकुल खराब नहीं होगा। यह देखी, यह हमने मूंग है, यह स्टोर कर रख्या है। कितने अच्छी मूंग की देशी उराइटी है। इसमें भी हमने बालू डाल लग्या है। यह चणे की दूसरी किसम है, दो देशी चणा होता है। वह है। यह हमारी अरर हर है। जो कि प्थले साल की है। औरल ही तक यह देखो दुलकुल कोई कीडे नहीं है। दूकुल पूर्ण था सुरक शिथ है। इसमें भी ये अरर है ये इस साल की ताजी अरर है तो इसमें भी हमने मिट्टी डाल दी है ये दूसरी बड़ी टंकी है इसमें भी अरर स्टोर करके हमने ये बालू डाल दिया है ये टंकी है ये पूरी चने की बरी है और इसमें चना डाल के उपर से बालू मिट्टी डाल दी है तो पूरी तरह सुरक्षित रहेगा तो मेरी सब साथियों से यह विंति है कि ऐसे पुराने प्रम्पराज़त तरीके अपनाएं और अपने अनाज को सुरक्षित रखें और जहर से बचें नमस्ते कुछ भाते को सुर कर box को सुर कि अ सुरlenester सुर्ण से अनाज को सुरक्षित अे यहर बचर मेरी को सुर्ण से लिएine तरह से सुर्ण से साथित i गविंति है